आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं आईटीसी स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक में डीमर्जर के न्यूज इसके रिजल्ट से पहले आते हुए दिखे थे, लेकिन कुछ मैनेजमेंट के तरफ से उसको आगे प्रोसीड होते हुए नहीं दिखा। इस समय बात करेंगे टेक्निकल ट्रेंड पे। टेक्निकल ट्रेंड इस स्टॉक का देखें तो इस समय एक रिट्रेसमेंट आते हुए दिख सकता है। जिस प्रकार से मार्केट का एक डाउन ट्रेंड व्यू हमने देखा लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, डिलीवरी देखेंगे तो मोर देन 60% तक का कंटिन्यूअस मतलब लगभग पिछले 2-3 महीने से दिख रहा है। और जहां इस स्टॉक ने पिछले 3 मंथ में रिटर्न 12 टू 15% तक के दिए हैं, पिछले 1 वीक से देखेंगे कंसोलिडेट फॉर्म में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। तो अगर आप डेरिवेटिव्स के ट्रेडर हैं, ऑप्शन के थ्रू अगर आप बाइंग करते हैं या फिर सेलिंग करते हैं, तो इस स्टॉक में एक शॉर्ट पोजीशन लिया जा सकता है फॉर टारगेट ऑफ 305 का पहला और दूसरा टारगेट 295 तक के with stop loss below 318। Risk reward काफ़ी फेवरेबल है। जहां 6 पॉइंट का एसएल लेना है, वहीं टारगेट देखेंगे तो 10 पॉइंट टू फिफ्टी, फिफ्टीन ट्वेंटी पॉइंट तक दिख सकता है। और 318 के ऊपर क्लोजिंग देता है तो व्यू इनवैलिड होगा। फिर अगेन ये ट्रेंड मोमेंटम आपको 332 350 तक का लेवल दिख सकता है। ये रिट्रेसमेंट शॉर्ट टर्म लेवल होगा। अगर इस स्टॉक को मोर देन 6 मंथ के लिए होल्ड करते हैं तो 400 प्लस तक के लेवल्स भी दिख सकते हैं। ट्रेंड अभी भी बुलिश है और more than 6 month to 1 year का टारगेट 500 प्लस तक का श्योरली।